आज इस फुटम में हम बात करने वाले हैं बहुत आल न्यू KTM Duke 250 के बारे में सारे कलर्स यहां पर बताने वाला हूँ क्या क्या बाइक के अंदर आता है स्पैसिफिकेशन, डीटेल्स, फीचर्स हर एक सी स्क्राइब हम बात करने वाले हैं यहां पर बात करने वाले हैं यहां पर कुछ इस प्रकार का लुक आता है यहां पर कुछ इस प्रकार से यह भी एक और डाक ग्रे या फिर आप कहें डाक-silver कलर का ओंबिनेशन देखने का मुलता है कुछ इस प्रकार से कलर आता है इसके जो अलाई वील से यह औरेंज कलर के अंदर आते हैं मुझे जो कलर पसंद है उन मैं परसनल यह पो अता हूँ इस प्रकार की बाइक आते हैं चोटा सा मैंको वाकराउंड भी देता हूँ इस बाइक का दे के टीम ड्यूक टूफिफिटी एक मिड़ बजट सेग्मेंट में बात करूँ अच्छी क्वालिटी वाली बाइक जिसके अंदर अल्मोस सारे फीचर आते हों एक बिल्कुल प्राक्टिकल मशीन हो वो यहाँ पर डेफिनिटली ड्यूक टूफिफिटी ही है मेरे एसाब से अब यहाँ स्पेसिफिकेशन के साथ स्टार्ट करते हैं बाइक के बारे में आपको 17 इंच के जो हैं आपर अलॉई वील्स देखने को मिल जाते हैं कुछ इस प्रकार के जो आपको हैं टायर देखने को मिल जाते हैं काफी डीसेंट ग्रिप वाले 320 mm का फ्रेंट में डिस्क ब्रेक आता है बाइबरी के आपको जहें आपर है कैलिपर्स देखने को मुलते हैं WP के अपसाइड डाउन सस्पेंजर जिस्टम आते हैं साथ में रिफ्लेक्टर आते हैं यहां पर आपको कंप्लीट एलीड है लग देखने को मुलता है बाइक का कुछ इस प्रकार से आपको LED DRL से भी यहां पर LED इंकेटर इंदर देखने को मुलते हैं आप देखो जब भी आप हई बीम करोंगे देखो इस दो इनिकेटर वह काफी यहां पर तेज हो जाएंगे आप देख सकते हैं यह दो आप ब्लिंक तेज करने लग गए तैसे यहां पर headlight cluster में high beam on करी और दिखवा आप वैसे यहां पर लोग है तो यह काफी बढ़ी चोटी मोडी चीज़े जो features हैं काफी अच्छा लगते हैं and overall complete LED headlight cluster bike के लिए यहां पर जो है fuel tank 13.4 liters का आता है प्रॉपर यहां पर metal finish वारा fuel tank है तो जो quality है वो काफी decent आपको bike की देखने को मलती है काफी wide handlebars यहां पर bike के अंबराते हैं at the left यहां है high beam low beam indicator horn और pass button right side आपको kill switch और ignition switch देखने को मलता है center में आपको कुछ इस प्रकार से एक decent instrument cluster देखने को मलता है old design वाले यह मैं उम्मीद करोंगा कि यार इस बार तो KTM यह वाले design change करी दे because what time से यह वाले design हम देखते आ रहे है overall seats यहां पर आपको split section में देखने को मलती है काफी decent एक comfort देखने को मलता है rider का pillion comfort ठीक है बट spacing थोड़ीशे और better की जा सकती है overall cushioning काफी decent है इस बाइक के जो seat से city के साब से ठीक है बट अब अब हाइवे राइडिंग कर रहे हो एक long ride कर रहे हो तो मेरे साब से यहां पर एक gel seat जरूर लगालना इसके उपर तो जो आपका comfort थोड़ा जादा better हो जाएगा इस बाइक के अंदर आता है इस पिट्रल इस फ्रेम इंजिन के पर एम बात करूँ 250 CC काटेगरी का इंजिन आता है 248.8 CC का exactly यहां पर जो है CCS इस इंजिन का चाह गेर आता है इस बाइक के अंदर mileage जो है almost 30 km पर लिटर का इस बाइक दे देती है इस बाइक के अंदर मुझे परस्नली बिल्कुल नहीं लगते है बट आप बहुत जादा गरमी में बहुत जादा ट्राफिक में अगर आप बंपर टू बंपर ट्राफिक में हो तो हलका सा जादा गरम करता है बिकॉस एक परफॉर्मेंस 248.8 CC एंजिन है कोई नॉर्मल 200 CC काटेगरी वाला एंजिन नहीं है एक परफॉर्मेंस ओरेंटेड एंजिन है तो थोड़ा सा जादा गरम करता है इस कंबेर टू नॉर्मल 250 CC एंजिन्स परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है स्मूधनेस बहुत अच्छी है गेर शिफ्स बहुत बढ़िया है यहाँ पर एंजिन रिफाइनमेंट बहुत जादा है बाइक के अंदर और एक क्वालिटी प्रोड़क्ट आपको देखने को मलता है यहाँ पर रियर में आ आते हैं LED इंडिकेटर आते हैं साइट एक्जाउस देखने को मिल जाएगा काफी गुड लोगिंग साइड एक्जाउस्ट बेसी यहाँ पर एक्जाउस्ट और नूट यहाँ आपर वाइक तो डिस्क ब्रेक्स बहुत अच्छे हैं फ्रंट और रियर के ब्रेकिंग बहुत डीसें फीचर हैं बाकि आपकी आप एक डियोक ब्रॉपर वाइली फॉर मनी प्रोडक्त है आपको यह बाइक आपि जब्सक्राम के जब्रेक्ट जूर जाएगा चानल पेले के बिलकुन पूलेगा इन से का आपको निक्ला कर सकते हैं यहां लिक क्या रहा है थ्रॉटल न् 98 is my Instagram handle, मिल दें हैं आप से रोडियो में, थैक्स में पावडे, सी यू नेक्ष नेक्ष नेक्षू, तल दन विया पीन राइट सेफ, बबाए.